सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno Vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली Oppo वालों ने अपने Oppo F19 के अंदर ColorOS 13 based on Android 13 का new stable update rolling out करना स्टार्ट कर दिया है और इस अपडेट को मैंने भी अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट कर लिया है और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही क्या कुछ न्यू चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बग्स फीचर्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर ऊपर की साइड में आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Oppo F19 का मॉडल नंबर C P H double two one nine देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इन्फॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको एफ डॉट सिक्सटी एट का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है two eighty point seven four M B का है और ये आपको ColorOS 13 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 के अपडेट के साथ फिफ्थ मार्च 2023 का latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों कोई कोई यूजर को काफी ज्यादा लैगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको यहाँ पर रिड्यूस करके थोड़ा बेटर किया है, लेकिन अभी भी दोस्तों किसी किसी यूजर को काफी ज्यादा लैगिंग इशू देखने को मिल रहा है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके system stability, apps experience, battery life वगैरह को और भी बेटर किया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर ही अगर दोस्तों आप होम स्क्रीन में जो छोटे-छोटे फोल्डर रहते हैं उसको अगर आप लार्ज साइज में करते हैं तो उस टाइम पर जो ऐप्स रहता है फोल्डर में वो डिस्प्ले नहीं होता था, प्रॉपरली शो नहीं होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप फोल्डर लार्ज करते हैं तो आपको प्रॉपरली ऐप्स का आइकन्स वगैरह डिस्प्ले होता है देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो कम्युनिकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो मोबाइल नेटवर्क का कनेक्शन है उसके परफॉर्मेंस और स्टेबिलिटी को और भी इम्प्रूव किया है, जिससे कि आपको और भी बेटर स्टेबल मोबाइल नेटवर्क देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में। यहाँ पर ऊपर के साइड में दोस्तों आपको notification and status bar show करता है। वहां पर जो छोटे छोटे आइकन्स नेटवर्क वगैरह का स्पीड वगैरह या फिर नोटिफिकेशन वगैरह आता है उसका आइकन शो नहीं करता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better status bar and notification देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों कैमरा के अंदर। यहाँ पर दोस्तों अगर आप कैमरा यूज करते हैं और फोटो वगैरह लेते हैं तो कैमरा से फोटो वगैरह व्यू करते हैं तो वो शो नहीं होता था, फोटो व्यू करने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों आप फोटो लेते हैं और कैमरा के अंदर से ही व्यू करते हैं तो आपको प्रॉपरली व्यू और वर्किंग देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऐप ड्रावर के अंदर। यहाँ पर दोस्तों मैंने पहले भी आपको वीडियो बनाकर बताया है, अगर आप जैसे ही ऐप ड्रावर में जाते हैं तो यहाँ पर आपको ऐप्स वगैरह जो है प्रॉपरली स्क्रॉलिंग होता है अप डाउन। लेकिन दोस्तों आप जैसे ही ऐप ड्रावर से होम स्क्रीन में आना चाहते हैं तो वहां पर वो प्रॉपरली वर्क नहीं करता था, अटक जाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको ऐप ड्रावर में जाने के बाद होम स्क्रीन में आप बैक आ सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया है। लेकिन दोस्तों अगर आप लेफ्ट राइट स्वैप करते हैं तो कभी-कभी जो है आपको यहाँ पर हैंग टाइप का देखने को मिल जाता है, अटक जाता है, प्रॉपरली ये लेफ्ट राइट स्वैप नहीं हो पाता है। कुछ इस टाइप से अभी भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, जिसको यहाँ पर अभी तक फिक्स नहीं किया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप सेटिंग के अंदर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में जाकर सिस्टम सिक्योरिटी को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो गूगल प्ले सिस्टम अपडेट है फर्स्ट मार्च 2023 का देखने को मिल जाता है। पहले दोस्तों फर्स्ट फरवरी का देखने को मिलता था, तो अगर आप गूगल प्ले सिस्टम को अपडेट करते हैं तो आपको फर्स्ट मार्च 2023 का न्यू गूगल सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से नोटिफिकेशन सेक्शन देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों आप थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है, एक एडिट टाइल्स का और दूसरा मीडिया आउटपुट का। पहले दोस्तों आपको केवल एडिट टाइल्स का ऑप्शन देखने को मिलता था, लेकिन अब दोस्तों मीडिया आउटपुट का न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने मीडिया के साउंड को फोन की स्पीकर से सुनना है कि ब्लूटूथ डिवाइसेस जैसे एयरफोन, एयरबड्स वगैरह से सुनना है तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट करके आप अपने मीडिया साउंड को सुन सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मीडिया आउटपुट का न्यू फीचर्स देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर। यहाँ पर मल्टी स्क्रीन कनेक्ट का न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने फोन का स्क्रीन जो है कंप्यूटर या लैपटॉप वगैरह में या फिर टेबलेट वगैरह में शेयर कर सकते हैं। आप अपने फाइल या डेटा वेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यह फीचर्स भी इस अपडेट के साथ देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको कुछ इस टाइप से कलर्स ऑप्शन देखने को मिलता है। पहले दोस्तों आपको न्यू लेआउट और डिजाइन देखने को मिलता था, अभी यहाँ पर फीचर्स कलर और वॉलपेपर कलर देखने को मिल जाता है। हालांकि दोस्तों ये दोनों कलर सेम वर्क करता है। जिस प्रकार वॉलपेपर कलर पिकिंग वर्क करता था उसी प्रकार यहाँ पर वॉलपेपर कलर्स या फिर न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू आप अपने वॉलपेपर के अनुसार यहाँ पर कलर्स चूज करके आप अपने सिस्टम और यूआई का कलर जो है चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे मैं यहाँ पर एलिगेंट को सेलेक्ट किया हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे नोटिफिकेशन ड्रावर का कलर चेंज हो चुका है। उसी प्रकार अगर आप सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर सेटिंग का यूआई और आइकन्स वगैरह का कलर जो है चेंज देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अगर आप फीचर्स कलर सेलेक्ट करते हैं तो आपको पहले जैसा कॉस्टेल, अल्पिन, ट्रेंडी वगैरह देखने को मिलता है। तो कुछ इस टाइप से आपको फीचर्स कलर और वॉलपेपर कलर जो है वर्क करता है। इसका न्यू लेआउट और न्यू डिजाइन न्यू फीचर्स के रूप में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड स्पेशल फीचर्स में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको न्यू फीचर्स देखने को मिलता है जो कि है ओ वर्क। ये दोस्तों अभी बीटा स्टेज में है। जैसे ही आप इसके अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। ये दोस्तों आपको हे टैप क्लाउड रहता है, उसमें आप अपने फाइल, फोटोज, इमेज वगैरह जो है डाल सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस में मैनेज कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आप कहीं भी o dot Oppo dot com में लॉगिन करके आप अपने फाइल डेटा वगैरह को मैनेज कर सकते हैं। तो ये ओ वर्क जो है आपके हे टैप क्लाउड अकाउंट के थ्रू ही आपके जो फाइल वगैरह है उसको मैनेज करने के लिए यहाँ पर ये ओ वर्क का न्यू फीचर्स ऐड किया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर अगर दोस्तों आप कैमरा यूज करते हैं फोटो वगैरह लेने के टाइम पर लो प्रोबेबिलिटी में आपको कैमरा फ्लैशबैक का प्रॉब्लम होता था, ऑटोमेटिक कैमरा जो है एग्जिट हो जाता था, जिसकी वजह से फोटो लेने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप कैमरा यूज करते हैं, फोटो वगैरह क्लिक करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ फोटो क्लिक और कैमरा यूज करने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले बग फिक्सेस की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों स्टकिंग इश्यूज का। यहाँ पर दोस्तों अगर आप फोन यूज करते हैं तो उस टाइम पर स्क्रीन फ्लिकरिंग, स्टकिंग प्रॉब्लम वगैरह देखने को मिलता था, तो उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप मोबाइल यूज करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। जो फ्लिकरिंग इशू, स्टकिंग इशू देखने को मिलता था उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऐप्स के अंदर। अगर दोस्तों आप YouTube ऐप्स यूज करते हैं, उसमें आप वीडियो प्ले करते हैं, तो उस टाइम पर आपको साउंड सुनाई नहीं देता था। ये प्रॉब्लम दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में होता था। अगर आप वीडियो म्यूजिक वगैरह प्ले करते हैं तो आपको उसका साउंड सुनाई नहीं देता था। तो इस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ वीडियो वगैरह प्ले करते हैं तो आपको ऑडियो सुनाई देता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी सेक्शन की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है आपको और भी बेटर देखने को मिलता है। पहले जो थोड़ा बहुत बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम होता था, थर्ड पार्टी ऐप्स वगैरह ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करते थे, तो उन सभी प्रॉब्लम को यहाँ पर रिड्यूस करके बैटरी परफॉर्मेंस को और भी बेटर इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि अब आपको better battery backup, battery usage देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों इसका जो चार्जिंग स्पीड है वो भी सही देखने को मिलता है। बट यहाँ पर दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले जो गेम में लेगिंग इशू, जीटर इशू और बीच बीच में फ्रेम ड्रॉप इशू वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर रिड्यूस करके और भी बेटर किया है, जिससे कि अब आप गेम वगैरह खेलते हैं तो आपको बेटर गेम प्ले देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अभी भी आपको बीच बीच में जीटर इशू देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर पहले से बेटर देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा ज्यादा हीटिंग इशू देखने को मिलता है। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।